हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले बहुत ही आसानी से यहाँ पे रिटर्न कमाने से रिलेटेड यहाँ पे चार स्टॉक्स होते हैं जिससे रिलेटेड मैंने बहुत बार आप लोगों को वीडियो भी बनाई है, बहुत सारे लोगों को बताया भी है एंड आज इतने सारे लोगों के कमेंट्स आ चुके हैं। मतलब अच्छा भी लगता है कि इतने एफर्ट्स करने के बाद एंड उसका जो फल मिलता है जो कि रिटर्न्स के फॉर्म में आप ही लोगों को मिल चुका है। ऑब्वियसली आप लोगों ने खुद का भी स्टडी किया होगा, बट अल्टीमेटली जो चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल रही है, सुनने को मिल रही है एंड ये चैनल मैंने इसलिए खोला था कि जो रिटेल निवेशक होते हैं वो आलतू फालतू के स्टॉक में निवेश करते हैं, उन्होंने अच्छे स्टॉक में निवेश करना चाहिए जहाँ पे म्यूचुअल फंड निवेश करते हैं एंड कोई रॉकेट साइंस नहीं होता है दोस्तों, बहुत सिंपल होता है। अननेसेसरीली बहुत सारे लोग आपसे फीस लेते हैं एंड आप लोगों को जो सिंपल स्टॉक्स होते हैं उसी में आप लोगों को वो निवेश करने के लिए कहते हैं एंड आसानी से रिटर्न आप लोग वहाँ से खुद ब खुद कमा सकते थे, वो आपको पैसे लेके वहाँ पे खरीद के बताते हैं। सो ऐसे कौन से स्टॉक है जो कि मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। इससे पहले बहुत बार वीडियो मैंने बनाया है, कोई नए रॉकेट साइंस वाले स्टॉक नहीं है, ऐसा कोई छुपा हुआ स्टॉक रहेगा जिसका नाम पढ़ने में दिक्कत आने वाली है, ऐसा कोई भी नहीं है। सिंपल फोर स्टॉक्स है जहाँ पे म्यूचुअल फंड भी निवेश करते हैं, फॉरेन निवेशक भी निवेश करते रहते हैं, प्रमोटर भी निवेश करते रहते हैं, सारे के सारे लोग निवेश करते हैं। ऐसे सिंपल चार स्टॉक मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करने वाला हूँ, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा smkc इस चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया तो जरूर सब्सक्राइब करके रख लेना, बेल आइकन को भी हिट करके रख लेना। तो जो चीज़ें आप लोगों को पेड में मिल जाती है वहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं, ऐसी चीज़ें आप लोगों को फ्री में मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को यहाँ पे मैं स्टार्ट करता हूँ, बट उससे पहले तीन वीडियो आप लोगों को बताना चाहूँगा। आज के दिन मैंने यहाँ पे अपलोड कर दिया, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं तीन वीडियोस। एंड हमेशा मैं आप लोगों को अपडेट करने की कोशिश करता हूँ एंड हमेशा आप लोगों को खुद ब खुद आप कैसे आगे बढ़े ये सिखाने की भी कोशिश करता हूँ। एंड इसीलिए मैंने एक दूसरा चैनल भी मेरा खोला था Stock Market का क्लासेस, उसका लिंक भी मैं आप लोगों को ऊपर आई बटन पे दे रहा हूँ, वहाँ पे भी आप जाके सारी चीज़ें खुद ब खुद फ्री ऑफ कॉस्ट सीख सकते हो। सो ये तीनों वीडियो का लिंक भी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इन द केस आपसे कोई वीडियो छूट गया होगा तो ज़रूर देख लेना, अपडेट रहने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट काम करता है वो। सो दोस्तों, यहाँ पे हम लोग इस वीडियो को यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं एंड मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ विद प्रूफ। मैं आप लोगों को प्रूफ के साथ बताने वाला हूँ कि यहाँ पे मैंने आप लोगों को कहा था कि इन स्टॉक्स में होल्ड करना, इन स्टॉक में रुक जाना। सो दोस्तों, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सबसे पहला कोई स्टॉक है तो उसका नाम है Bajaj Finance. आप लोग देख सकते हैं Bajaj Finance अभी तीन हज़ार के ऊपर जा चुका है, दस परसेंट की जंप। एंड मुझे अभी भी मेरा वो डायलॉग याद है, मैंने कहा था आप लोगों को कि जितना हो सके दो हज़ार के नीचे बाय कर लेना, आप चाहो तो उन्नीस सौ के ऊपर, आप चाहो तो अठारह सौ के ऊपर, हंड्रेड के गैप में बाय करते रहना, किसी को भी नहीं पता है। मैं इनफैक्ट ये भी कहना चाहता हूँ कि आज के बाद भी किसी को भी नहीं पता ये स्टॉक यहाँ से वापस आधा हो सकता है नहीं, बट बाय ऑन डिप्स ये हमेशा सबसे बेस्ट स्ट्रेटजी होती है, बाय ऑन डिप्स। एंड ये स्ट्रेटजी किस में यूज़ करनी होती है, ऐसे स्टॉक जो कि आप लोग दस साल भी होल्ड करो, आलतू फालतू स्टॉक में नहीं जाने का, वरना कल वहाँ पे वो और नीचे गया तो आप लोगों को एवरेज करने के वांदे लग जाएंगे। बट ऐसे स्टॉक हमेशा अच्छे होते हैं। बताया था कि नहीं बताया था? बिल्कुल बताया था। एंड ये भी मैंने कहा था कि जब ये आगे जाएगा तीन हज़ार के ऊपर जाएगा, मैं वापस वीडियो बनाऊंगा एंड आपको याद दिलाऊंगा। यही चीज़ आप लोग खुद भी कर सकते हो। बहुत सारे लोग पैसा लेके यही चीज़ आप लोगों को सिखवाते हैं कि यही करना चाहिए या फिर आप लोगों को रिकमेंडेशन देते हैं, कोई ज़रूरत नहीं होती, ये सारी चीज़ें आप खुद ब खुद कर सकते हो। एंड यही चीज़ मैंने आप लोगों को कहा था कि बाय ऑन डिप्स यहाँ पे करना है, उन्नीस सौ, अठारह सौ, सत्रह सौ जितना हो सके नीचे जाए आप लोग खरीद सकते हो। पंद्रह सौ के नीचे गया तो वहाँ पे भी हंड्रेड के गैप्स में बाय करना। एंड आज आप फाइनली देख सकते हो जिन लोगों ने होल्ड किया उतना ही रिटर्न यहाँ पे मिलेगा। ये और भी लंबा जा सकता है। मैं वापस कहना चाह रहा हूँ कि स्टॉक बहुत ज़बरदस्त है, कंपनी में इंटरनल कोई इशू नहीं है, सिर्फ कोरोना वायरस ऐसा चीज़ लाया था बीच में, वो प्रेशर में आता है। एंड ये भी कह रहा हूँ कि क्यू वन के नंबर्स आएंगे, इस कंपनी के बैंड बजने वाली है। बट तभी भी याद रखना कि सिर्फ ये अकेली कंपनी नहीं है, इसी के साथ साथ और भी कंपनियां चलती है, उनकी भी बैंड बजेगी। बट ये कंपनी बहुत बड़ी है, डेढ़ लाख करोड़ से भी ज़्यादा का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, तो ये कंपनी सर्वाइव कर सकती, इतना कैश है इनके पास। तो इसलिए मैंने आप लोगों को कहा था कि ऐसे स्टॉक में बने रहना चाहिए। कितने सारे लोगों को मैंने कहा था, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना, तो बहुत सारे लोगों को भी पता चल जाएगा। एंड और एक बात दोस्तों, जब ये स्टॉक बहुत टफ सिचुएशन से जा रहा था, मतलब न्यूज़ आ रहे थे फ्रॉड से रिलेटेड, वीडियोस भी आ रहे थे, मैंने दो बार वीडियो बनाई थी एंड आप लोगों को सिखाया था, किसी ने तभी वीडियो नहीं बनाई थी, सब लोग शांत रहे थे। तभी मैंने आप लोगों को बताया था कि जो फ्रॉड है उसको आप लोग ओवरऑल मटेरियलिटी लेवल पे देखो। मैंने कितना अच्छा कॉन्सेप्ट आप लोगों को सिखाया था मटेरियलिटी, तो वो, वो भी अगर आपको वीडियो देखना है तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हो। ये मैं क्यों बता रहा था, क्योंकि अच्छा स्टॉक आपसे हाथ से निकल सकता है। बहुत सारे लोग आपको पैनिक करते रहते हैं, हर वक्त पैनिक करते रहते हैं कि इसमें से निकल जाओ, इसमें से होल्ड करो, निकल जाओ, होल्ड करो। ऐसा नहीं, अगर आप लॉन्ग टर्म के निवेशक हो तो अच्छे कंपनी में हमेशा बने रहना चाहिए। सो Bajaj Finance मुझे पर्सनली अच्छा लगता है, मैं वापस कह रहा हूँ, ऐसी कोई गारंटी नहीं रहती। यहाँ से स्टॉक पाँच हज़ार भी जा सकता है, यहाँ से स्टॉक आप लोगों को पाँच सौ भी देखने को मिल सकता है, वो डिपेंड करता है कि सिचुएशन क्या है। बट यही कहना चाहता हूँ, कंपनी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है एंड इसीलिए मैंने आप लोगों को कहा था कि इस स्टॉक में बने रहना चाहिए। एंड दोस्तों अगर आप लोगों को लाइव प्रूफ चाहिए, मैं आप लोगों को आखिर में वो वीडियो भी दिखाने वाला हूँ, प्ले करके दिखा दूंगा आप लोगों को वीडियो जहाँ पे मैंने ये स्टॉक आप लोगों को दिखा दिया था। एंड आप लोगों को ये भी कहा था कि एग्जिट मत कर लेना। सो सिक्सटी सिक्स थाउजेंड, वापस बताना चाहता हूँ, सिक्सटी सिक्स थाउजेंड से भी ज़्यादा लोगों ने वो वीडियो देखा था एंड बहुत ज़्यादा लोगों को तभी मैंने कहा था कि इसको होल्ड करना, तो कुछ लोगों ने यहाँ पे सुना भी था। एंड फाइनली वो आज लोग रिप्लाई करके बता रहे कि यहाँ पे अच्छा खासा स्टॉक उनके हाथ से निकल सकता था, बट मैंने उनको कहा कि रुक जाओ करके, इसीलिए वो रुक गए। सो Bajaj Finance सबसे पहला स्टॉक है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत ही अच्छा स्टॉक है। अगर वापस कभी फ्यूचर में गिर भी जाता है तो एंटर करते रहना, कोई टेंशन की बात यहाँ पे नहीं है। सो Bajaj Finance के आज के दिन के परफॉर्मेंस की बात यहाँ पे कर लेते, थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ। पंद्रह परसेंट के आसपास ही डिलीवरी देखने को मिल रही है। सो वापस कहना चाहता हूँ लगभग पाँच हज़ार के आसपास ये स्टॉक देखने को मिल रहा था, अभी वापस तीन हज़ार के आसपास ये स्टॉक आ चुका है। अगर आपको वापस लिख के बताना चाहता हूँ, अगर आप सोचते हो कि मैं पाँच साल होल्ड करूंगा, दस साल होल्ड करूंगा, तो आप तीन हज़ार क्या चार हज़ार के लेवल पे भी एंटर करोगे ना तो भी कोई बिगड़ने वाला नहीं है। आप लोग चाहो तो होल्ड कर सकते हो, आप एंटर भी वहाँ पे फ्रेश कर सकते हो, बट कंडीशन है इतना लंबा होल्ड करना चाहिए। आज एंटर करोगे कल गिरेगा, दो दिन के बाद बोलोगे आपने कहा था, तो ऐसा नहीं, आपका लेवल याद रखना, आपने कहा था कि मैं इतना लंबा होल्ड करूँगा तो ज़रूर रहना चाहिए। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर यहाँ पे आ जाते हैं। एंड मैं हमेशा आप लोगों को कहता हूँ Bajaj Finserv, वो भी यहाँ पे इनफैक्ट मैं हमेशा आप लोगों को लिख के बताता हूँ फिफ्टी फिफ्टी निवेश करना, प्रॉफिट में रहोगे। एंड आज जिन लोगों ने किया है उनको यहाँ पे पता चल रहा है कि कैसा मुनाफा उनको मिल जाता है। Bajaj Finance एंड फिनसर्व में डिफरेंस क्या है, डिटेल में वीडियो बनाया था, वो भी आप लोग देख सकते हो। जितने आपके डाउट्स थे रिटेल निवेशकों के लिए, जो भी डाउट होते हैं वो मैं हमेशा जितना टाइम मिलता है उसमें सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ, ज़रूर वो वाला वीडियो भी देख लेना, सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आएगी। Bajaj Finance भागेगा तो फिनसर्व भी भागेगा, क्योंकि वो उसी के अंदर ही आ जाता है। देख सकते हो लगभग 180 पॉइंट की जंप यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रही है। सभी में प्रॉब्लम होती है बट सभी में सॉल्यूशन भी हम लोग को देखने को मिल जाता है। जब मार्केट भागेगा तभी ये स्टॉक भागेंगे, क्योंकि ये इंडेक्स वाले स्टॉक है, ये नहीं भागेंगे तो निफ्टी काहे से भागेगा। तो यही तो कहना चाहता था कि आप लोगों ने ऐसे स्टॉक में कोई रॉकेट साइंस नहीं, इन्हीं में निवेश करना होता है। म्यूचुअल फंड भी इन्हीं में निवेश करते हैं, बहुत सारे लोग भी इन्हीं में निवेश करते हैं एंड आप लोगों को बताते रहते कि ये स्टॉक में खरीदते रहना, और कुछ नहीं होता है दोस्तों। एंड आप लोग देख सकते हैं Bajaj Finserv भी कितने नीचे हम लोग को पाँच हज़ार से भी नीचे चार हज़ार के आसपास देखने को मिला था। एंड प्लस मैंने आप लोगों को स्टार मार के भी बताया था क्या कि ये डेट फ्री कंपनी है, इसका ये सबसे बड़ा एडवांटेज है, इंश्योरेंस सेक्टर में काम करती है, डेट फ्री कंपनी है। आज के दिन सिर्फ नौ परसेंट के आसपास डिलीवरी देखने को मिल रही है, उससे कंपनी के ऊपर ज़्यादा कोई फर्क फर्क नहीं पड़ता है। सो दस हज़ार का स्टॉक बीच में हम लोग को पाँच हज़ार के भी नीचे देखने को मिला था। अभी भी अगर आप मन बनाने चाहते हो कि मैं पाँच से दस साल होल्ड करूँगा तो आप कभी भी एंटर कर सकते हो। कंडीशन है कि आपको वो कंपनी अच्छी लगनी चाहिए, सिर्फ शेयर के ऊपर मत भागना। कंपनी अगर अच्छी लगती है तो आप निवेश करना, वरना आप चाहो तो इसको इग्नोर भी कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर यहाँ पे आ जाते हैं एंड उसका नाम है H D F C bank. अभी बहुत सारे लोगों को पता भी चल गया होगा मैं कौन से फोर स्टॉक की बात कर रहा हूँ एंड वही मैं हमेशा बात करता हूँ। कुछ लोगों का एक कहना होता है सर कितनी बार उन्हीं स्टॉक से रिलेटेड वीडियो बनाएंगे। मैं हमेशा उनको यही कहता हूँ कि देखिए हम लोग होटल में नहीं है कि चलो नया डिश ट्राई कर लेते हैं, जो अच्छे स्टॉक है उन्हीं को पकड़ के आगे चलना होता है, जिनको आप फॉलो करते हो राकेश झुनझुनवाला, अरे टाइटन आज भी उनके पास है, तीन रुपये से खरीद के बैठे हुए। अगर आप में और मेरे जैसे एटीट्यूड वो पकड़ के रखते तो तीन सौ तीन हज़ार में ही एग्जिट कर लेते, बोलते कि चलो मुझे इतना मुनाफा मिल रहा है काफ़ी है। सो यही खासियत होती है दोस्तों अच्छे कंपनी, जब तक उनके फंडामेंटल्स खराब नहीं होते उनको छोड़ना नहीं होता है। एंड आज ये कंपनी के, आज भी इन कंपनीज के जो अब तक मैंने आप लोगों को बताया, Bajaj Finance हो, फिनसर्व हो, H D F C bank हो एंड जो चौथा नंबर का स्टॉक है, उनके फंडामेंटल आज भी क्लियर है, आज भी मजबूत है, जितने पहले थे आज भी उतने। एंड सारे के सारे कंपनी हम लोग को टॉप फिफ्टीन में देखने को मिल जाते हैं। सो H D F C bank भी हमेशा मैं आप लोगों को लिख के बताता हूँ, हज़ार के नीचे देखने को मिलता है, खरीद लेना। बहुत सारे लोग ये भी मुझे लिखते थे सर ये तो स्टॉक साढ़े चार सौ तक आने वाला है, देख लेना। मैंने उनको यही कहा है कि अगर आ जाता है फिर भी मैं खरीद लूँगा, साढ़े चार सौ क्या, अगर वो फोर्टी फाइव रुपीज़ पे भी आ जाते तो भी मैं खरीद लूँगा, क्योंकि मुझे कंपनी अच्छी लगती है। सो कंपनी अगर अच्छी लगेगी तो ज़र-, ज़रूर मैं खरीदूंगा। सो यही करना है दोस्तों। आज भी आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा खासा रिटर्न H D F C bank में हम लोगों को यहाँ पे हो रहा है। तो एच डी एफ सी बैंक की अगर हम लोग आज के दिन की परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं 38% के आसपास डिलीवरी उठाते हुए देखने को मिल रही है। कंपनी का हाई देख लेते हैं तो कंपनी का हाई लगभग हम लोग को 1300 के यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो 1300 का शेयर अभी लगभग 1000 के यहाँ पे आ चुका है। सो सिर्फ 300 पॉइंट का डिफरेंस यहाँ पे बचा हुआ है। सो ये कहना चाहता हूँ ये कंपनियाँ बहुत ही स्ट्रांग होती है एंड इनको यहाँ पे कभी भी नहीं छोड़ने का होता है। सो आप लोग देख सकते हैं next stock H D F C limited. हमेशा मैं आप लोगों को कहता हूँ एच टू बी टू। बहुत सारे लोग बोलते हैं सर कितनी बार वीडियो हो गया, यही तो कहना चाहता हूँ कितनी बार हो गया, अभी तो समझ लो कि इन्हीं में पैसा बहुत ही आसानी से बनता है। क्यों टेढ़े मेढ़े रास्ते अपनाने होते इतना आसानी से वापस गिर गए, वापस इसमें बी ओ डी अप्लाई करने का सिर्फ एक ही चीज़ होती है कि टाइम देना पड़ता है। यस, वक्त लगता है, ज़रूर वक्त लगता है, एक महीना लग सकता है, डेढ़ महीना लग सकता है, इस वक्त तो 3 से 4 महीना भी लग गया, बट आपका रिटर्न ज़रूर मिलेगा। ऐसे स्टॉक में नहीं जाना होता है वो कि वापस रिटर्न ही नहीं कर पाएंगे। सो आप लोग देख सकते हैं H D F C limited 1800 के ऊपर आ गया, हम लोग लगभग 1500 से यहाँ पे उसको ट्रैक कर रहे हैं, उससे भी नीचे हम लोग यहाँ पे अच्छा खासा उसमें से बाय करके बैठे हुए हैं। सो कंपनी आज भी मुझे याद है 2500 की कंपनी है, मन बना लो तो आज भी मतलब 5 से 10 साल होल्ड करना चाहते हो, आज भी ये कंपनी में बाइंग करते हो ना तो कोई भी आपका डिसीजन गलत नहीं जा सकता। बट जैसे मैंने कहा कि कंडीशन है 5 से 10 साल, आज एंटर करोगे कल 1700-1600 हो जाएगा एंड बोलोगे सर कैसे चलेगा फिर, तो फिर आप लोगों का नज़रिया लंबा होना चाहिए। तो ऐसे स्टॉक आप लोगों को गजब के रिटर्न कमा के दे देते हैं। एंड ये टॉप 5 में आने वाले स्टॉक है, ऐसे कोई स्टॉक लेके नहीं आया हूँ, टॉप 5 टॉप 10 में आने वाले स्टॉक है। 41% की डिलीवरीज आज देखने को मिल रही है। सो दोस्तों सच बताने, ये स्टॉक मैंने आप लोगों को कितनी बार बताया, कितनी बार मैंने आप लोगों को लिख लिख के बताया कि इन स्टॉक में निवेश करो, जिसको मैं हमेशा बोलता हूँ H two B two mutual fund यही करती है, हमेशा नीचे आते हैं, यहीं पे पैसा लगा देती है। आप जो पैसा किसको देते हो, म्यूचुअल फंड को, मैक्सिमम पैसा उनका इधर ही जाता है। फॉरेन निवेशक इन्हीं में ज़्यादा से ज़्यादा पैसा लगाते, वापस ऊपर आ जाते हैं। प्रॉफिट बुक जो लोग शॉर्ट टर्म में निवेश करते हैं प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए सोचते हैं वो लोग होल्ड कर सकते हैं। कुछ लोगों ने नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में लिखा था सर मेरा आज का रिटर्न 60% देखने को मिल रहा है, बहुत अच्छा लगा। इससे पहले वो पेनी स्टॉक लेता था, आज उसको समझ में आया कि पैसा बनता है बट टाइम देना पड़ता है। सो, क्या मैं प्रॉफिट बुक करूं? मैं वापस कहना चाहता हूं अगर आप खुश हो 60% में आप लोग डेफिनेटली बुक कर सकते हो। कुछ लोगों का टारगेट होता है मैं 600% कमाना चाहता हूँ, तो ऑब्वियसली 600% के लिए ये कोई एक दो दिन का खेल नहीं होता है, उसके लिए सालों साल होल्ड करना पड़ता है। तो यही खेल आपको समझना है, जितना आप परसेंटेज ज़्यादा चाहते हो, 6000% चाहते हो तो उतना ही लंबा होल्ड करना पड़ेगा, एक महीने में 6000% नहीं बनता है। तो ये फैक्ट है दोस्तों, जो कि आप लोगों को यूजुअली कोई नहीं बताता, जो कि आप पे मैंने आप लोगों को बता दिया है। एंड चलिए दोस्तों, जिस प्रूफ के लिए आप इंतजार कर रहे थे उस प्रूफ को भी मैं यहाँ पे आप लोगों को प्ले करके दिखाना चाहता हूँ। सो दोस्तों अगर आपको प्रूफ देखना है तो आप खुद जाके यहाँ पे H two B two and मेरा चैनल का नाम smkc टाइप करना, यूट्यूब के मैं बात कर रहा हूँ, आप लोग देख सकते हैं आपके सामने वीडियो आ जाएगा। 66,000 लोगों ने ये देखा है एंड उसी का टाइटल देख लेना, क्या एग्जिट करे। बहुत सारे लोगों ने पैनिक किया था एच टू बी टू में, जब गिरता है तभी सारे लोग पैनिक करते हैं, आज भाग रहे हैं तो सब बोलेंगे कि मैंने कहा था। मैं आपको प्रूफ दिखा रहा हूँ, इस वीडियो के ऊपर क्लिक करना चाहूँगा मैं, आप चाहो तो खुद यहाँ पे ऊपर आई बटन पे मैं इसका लिंक दे रहा हूँ, जाके देख सकते हो, बट स्टिल मैं आपको यहाँ पे लाइव प्रूफ दिखाना चाहूँगा।
सो, दोस्तों आप देख सकते हैं वीडियो मैंने ऑन किया है यहाँ पे। तो सबसे पहले एच डी एफ सी तभी चल रहा था 842 पे। ये वीडियो प्ले कर रहा हूँ मैं, वापस देख रहा हूँ। हम लोग थोड़ा सा आगे जाएंगे, वीडियो को यहाँ पे शिफ्ट करेंगे। एच डी एफ सी बैंक के बाद यहाँ पे हम लोग यहाँ पे देखने वाले नेक्स्ट स्टॉक को यहाँ पे एनालाइज करेंगे, जहाँ पे दोस्तों आप लोग खुद यहाँ पे सुन सकते हो मैंने सारी चीज़ें कही थी।
डिप्स की स्ट्रेटजी अप्लाई करनी चाहिए। कमबैक जब होगा तो एचडीएफसी बैंक आपको अच्छे खासे रिटर्न जरूर कमा के दे सकता है।
सो दोस्तों देख लिया आप लोगों ने,
सो, उसी के साथ साथ और एक
तो यही था सबसे पहले मैंने आप लोगों को कहा था। उसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर आ चुका है एच डी एफ सी, तभी चल रहा था वो 1500 के आसपास। तभी मैंने आप लोगों को सेम चीज़ें यहाँ पे बताई थी। सो दोस्तों आप लोग यहाँ पे सुन सकते हो, मैं प्ले बटन के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ।
ग्रुप की एचडीएफसी लिमिटेड, इस कंपनी में भी जिन लोगों ने निवेश किया, मैं वापस कह रहा हूँ कोई टेंशन की बात नहीं है। ढाई हजार पे ये स्टॉक चलता था।
सो दोस्तों आप लोगों ने देख लिया, जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि कोई टेंशन की बात नहीं, बहुत सारे लोगों ने पैनिक किया था आप लोगों को कि बेच दो बेच दो। यही कहना चाहूँगा, अच्छे स्टॉक को कभी नहीं बेचने का होता है, इनको खरीदना होता है, हमेशा वो आप लोगों को मिसलीड करते हैं। सो थोड़ा सा और अगर हम लोग यहाँ पे आगे जाएंगे, सो एच डी एफ सी के बाद यहाँ पे और दो स्टॉक, जैसे मैंने आप लोगों को कहा एच डी एफ सी बैंक दिखाया, एच डी एफ सी दिखाया, देख लेना Bajaj Finance कितने पे चल रहा था, 1800-1900 के आसपास। एंड सेम चार्ट पैटर्न यहाँ पे मैंने ओपन करके बताया था आप लोगों को, ये भी दिखाया था, देख लेना 2008 में ये स्टॉक 80% डाउन था। क्या कंपनी बर्बाद हो गई? तो नहीं हो गई दोस्तों। ये वीडियो डेफिनेटली देख लेना दोस्तों। ये मैं क्यों बता रहा हूँ आप लोगों को कि आप लोगों को सीखने को मिल जाएगा कि Stock Market में गिरावट होती है, आगे भी गिरावट होगी, बट अच्छे स्टॉक को कभी भी अपने पोर्टफोलियो से निकालना नहीं होता है, वहाँ पे अच्छे खासे रिटर्न ज़रूर मिलते हैं। सो दोस्तों आगे की भी बातें सुन लेना।
स्ट्रॉन्ग है ये हिस्ट्री के बेस के ऊपर भी हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया है। सो Bajaj Finance भी अगर आपके पास है तो कोई चिंता की बात नहीं। अगर आप लॉस में हो तो आप बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी जरूर इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने ये भी कहा है अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट करके भी कमाना इन्वेस्टमेंट करके भी कमाना चाहते हो तो 2000 पे आप लोगों ने फर्स्ट इंस्टॉलमेंट लगाया होगा, उसके बाद आप 1900 पे लगा देना, उसके बाद आप 1800 पे लगा देना, 1700 पे लगा देना। एंड इवन दो ये शेयर और भी नीचे जाता है, हर बाय डिप में आप लोगों ने बाय करना चाहिए, क्योंकि लॉ।
सो दोस्तों आप देख सकते हैं ये सारा प्रूफ मैं आप लोगों को सिर्फ बता रहा हूँ कि ये सिंपल होता है, बाय ऑन डिप्स, और कोई रॉकेट साइंस नहीं होता है। एंड लास्ट में भी अगर हम लोग देखेंगे कि Bajaj Finance के बाद जो Bajaj Finserv आता है, उसमें भी मैंने सेम चीज़ कही थी कि आप लोगों ने होल्ड ही करना चाहिए, जो कि आप लोग यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो 4300 पे देखने को मिल रहा था। एंड सेम चीज़ें 85% डाउन था एक ज़माने में, एंड वापस वो रिकवर करेगा ये भी कहा था, सारी चीज़ें। एंड ये भी कहा था कि 50-50 अप्लाई कर लेना। तो ये सारी चीज़ें मैंने ऑलरेडी आप लोगों को लाइव प्रूफ के साथ यहाँ पे बता दी। एंड जैसे मैंने कहा ये वीडियो भी मैंने ऊपर आई बटन पे डाल दिया है, तो वहाँ पे एक बार ज़रूर चेक कर लेना। इसका जो ओवरऑल कंक्लूजन क्या है दोस्तों, इसका ओवरऑल कंक्लूजन यही है कि अननेसेसरीली बहुत सारे लोग आपको पैनिक करते हैं, यही स्टॉक बताने के लिए वो आपसे अननेसेसरीली पैसे लेते हैं, तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं होती। मैं हमेशा कहता हूँ कि आप लोगों ने खुद सीखना चाहिए। एंड एक चीज़, अच्छे स्टॉक जो सिलेक्ट करते हो उसको पेशेंस के साथ होल्ड भी करना चाहिए, टाइम लगेगा, बहुत सारी चीज़ों को वक्त लगता है अच्छे टाइम मिलने के लिए। सो फाइनली आप लोग देख सकते हैं कि कैसे ये स्टॉक ऊपर जा रहे हैं, शायद से ये और भी आप पे ऊपर जा सकते हैं। अगर नीचे भी गए तो आप लोग बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी से यहाँ पे अप्लाई करके यहाँ पे होल्ड कर सकते हो। सो आई होप आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी आप लोगों के डाउट्स थे मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिए, विद प्रूफ यहाँ पे बता दिए। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना। सो उससे मेरा मोटिवेशन बढ़ जाता है। एंड दोस्तों के साथ मैक्सिमम शेयर कर देना दोस्तों, तो फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों को सारी बातें ऐसे ही डेली बेसिस के ऊपर यहाँ पे मिलती रहेंगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting in our next video. तब तक के लिए बाय बाय।